येस बैंक और D H F L two thousand eighteen में उनके अंदर नेगेटिव न्यूज़ आई थी, लेकिन उसके बाद भी उसने निकलने का, एग्जिट का मौका दिया था।
हम्म। वही मैम, क्योंकि अ, ऐसे समय पे मतलब एसआईपी बोलना आसान हो जाता है, करना इम्प्लीमेंट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
पैसा कमाना है तो करना ही पड़ेगा।
हाँ मैम, कमाना
आपको नेगेटिव न्यूज़ पे बहुत फास्ट एक्ट करना है। उस टाइम आपको सोचने पे टाइम लगा दिया तो D H F L delisted हो गए।
मैम अगर क्या पता वो शेयर प्राइस तब इधर हो खराब न्यूज़ की वजह से।
सपने देखना आसान है कि तुमको बॉटम में स्टॉक मिल जाएगा और एकदम टॉप में ही तुम्हारा यहाँ पे ही सेल हुआ होगा, एकदम बराबर ये तुम्हारा सेल पॉइंट है। ये सपने देख सकते हो।
हम्म। और मैम मेरे को ऐसा लगता है कि बुल मार्केट में भी ऐसे stocks तो मिलेंगे ही जो पाँच परसेंट गिरे होंगे मैम।
अभी इस महीने में बहुत सारे मिले, आपको दिखाया ना अभी मजगॉन, देखो G R S C, G R S C का फॉल देखो आप।
हम्म। मैम जो भी लोग Stock market में हैं वो आपस में एक बहुत ही कॉमन सवाल सबसे ज़्यादा पूछते हैं कि मार्केट कैसा लग रहा है।
Stock market में है वो ही नहीं, उसके बाहर भी लोग पूछते हैं, जिनको काम धंधा ही नहीं है Stock market से, जिनको Stock market से कोई लेना देना ही नहीं है, आपके रिलेटिव होंगे,
हम्म। हाँ।
आएंगे आपसे मिलेंगे, अब टॉपिक क्या करें, मार्केट क्या लग रहा है। मैंने तो यहाँ तक भी सुना है, पूछते हैं अभी कौन सा शेयर सबसे महंगा चल रहा है, कौन सा शेयर सबसे सस्ता चल रहा है, तेजी हो गई, अरे आज तो मार्केट आपका बहुत ऊपर था, आपने बहुत पैसा कमाया होगा।
बिल्कुल मैम।
आप बोलते हो नहीं नहीं, तो बोलते आप तो रोते ही रहते हो, जब गिर जाता है तो आप बोलते हो लॉस हो गया, और जब इतना बढ़ जाता है तब आप बोलते हो कमाया नहीं है, तो आप तो रोते ही रहते हो। तो ऐसा जो है ना, ये जो मार्केट क्या लगता है, ये लाइन बरसों बरस से सुन रही हूँ, जब से इस मार्केट में आई हूँ तब से सुन रही हूँ, उसके पहले से भी सुन रही हूँ कि मार्केट क्या लगता है। जो भी है, चाहे उसको मार्केट से लेना देना हो या नहीं हो, आप मार्केट में हो ना तो आपसे बात शुरू करने के लिए यही उनके पास, आपको मार्केट क्या लगता है? मैं तो पूछती हूँ भाई आप मार्केट में हो, काम करते हो? नहीं मैं तो शेयरों से बहुत दूर रहता हूँ, तो बस मार्केट।
और मैम गिरने पर उन्हें अफसोस भी ऐसे होगा जैसे उनका लॉस हो गया, भले ही वो कुछ मार्केट में करते ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैम इस सवाल को पूछने के पीछे मेरा कारण ये था कि अगर सच में हमें खुद के स्टडी या एनालिसिस के लिए जानना हो कि क्या ये सही समय है बड़ा पैसा लगाने के लिए, अगर मैं इन्वेस्टमेंट की तरफ देख रहा हूँ, और अगर मेरे को कुछ बाय करना हो या मेरे को एक जनरल ओवरव्यू देखना हो मार्केट का कि यार मार्केट मैं तो समझूँ कि कैसा मुझे क्या लग रहा है, तो वो देखने का क्या प्रोसेस होना चाहिए मेरा, या आपका क्या प्रोसेस है जो आप फॉलो करते हो?
देखो ऐसा है कि मैं मार्केट देख किस पर्पज से रही हूँ।
बिल्कुल।
इंट्राडे देख रही हूँ, पोजिशनल देख रही हूँ, डिलीवरी देख रही हूँ, एसआईपी देख रही हूँ।
हम्म, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल आपने कहा है, एसआईपी देख रहे हैं। तो मैम इंट्राडे और पोजिशनल मेरे को लगता है उस पर तो बाद में आते हैं, क्योंकि उस पर स्ट्रैटेजी भी रहती है, लोगों के सेटअप रहते हैं दुनिया भर के, तो उस पर बाद में आते हैं। इन्वेस्टिंग जिसे हम डिलीवरी कहते हैं या एसआईपी।
आज मैं आज आपको एसआईपी बता रही हूँ because we are at month end और मैं मंथ एंड पे ही एसआईपी करती हूँ।
हाँ। ओके।
मैं अपने कुछ stocks जो है समझो ट्वेंटी थर्टी की एक लिस्ट बना लेते हैं और उस लिस्ट में मैं क्या करती हूँ, कौन से ऐसे शेयर है जो फाइव सिक्स परसेंट से ज़्यादा गिर चुके हैं इस मंथ में, इससे ज़्यादा इसमें फॉल आ गया, ठीक है।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो मैं क्या करूँगी, ट्रेडिंग व्यू, होम, और यहाँ पे जब हम जाते हैं तो आपको एक हीट मैप दिख रहा है,
हम्म।
हीट मैप में stocks दिख रहे हैं। अब यहाँ पर आकर सबसे पहला काम, मैं इसको निफ्टी 500 कर दूंगी, निफ्टी 500 या निफ्टी 550, जो भी आपको पसंद हो वो वाले ले सकते हो।
हम्म।
तो निफ्टी 500, और ये परफॉर्मेंस में आपको डी दिख रहा है, मतलब ये डेली है, इसको मैं मंथली कर देती हूँ, ठीक है।
ओके। हम्म।
और यहाँ पर मैं इसको सिक्स माइनस सिक्स परसेंट कर देती हूँ, मतलब सिक्स परसेंट से ज़्यादा जो गिरे होंगे वो मुझे दिखेंगे, बाकी सब मैं बंद कर देती हूँ।
ओके।
देखिए सब बंद कर दिया। तो मैंने देखा कि बहुत सारे हैं, स्टेट बैंक है, एल आई सी आई है, हिंदुस्तान जिंक है, ग्रेसिम है, अंबुजा सीमेंट है, टाटा स्टील है, पी एन बी है।
हम्म।
इन सब में अब मैं चूज़ करूँगी कौन सा सबसे ज़्यादा गिरा है। तो यहाँ पर मैं आके कर दूँगी इसको नाइन। अब वापस मैं सबको बंद कर दूँगी, क्योंकि जिसमें सबसे ज़्यादा फॉल हुई है, फंडामेंटली वो stocks अच्छे हैं, तो वो मुझे चाहिए। अभी कौन सा दिख रहा है? बेल, Mazagon Dock, Cochin, Thermax, Bosch, Escorts,
ठीक है। हम्म। हम्म।
फिर आयो ये यूनियन बैंक, हुडको, हिंदुस्तान जिंक।
हम्म।
अगर मुझे और चाहिए, ये बार मार्केट बहुत ज़्यादा गिरा है तो मैं फिर इसको ले आऊँगी करीब करीब पंद्रह परसेंट पे। और जो सबसे ज़्यादा गिरा हुआ स्टॉक है उसमें मेरी एसआईपी चलेगी, बाकी सब मैं बंद कर दूँगी।
ठीक है।
अब ये देखिए इसमें जी आर एस सी इक्कीस परसेंट गिरा है। आपने मझगांव डॉक पिछली देखा है तो आप चूज़ कर सकते हो G R S C, Mazagon Dock, B E M L, ये सब आप चूज़ कर सकते हो अपने स्टॉक लिस्ट में से।
हम्म। हम्म।
इस तरह से मैं इसमें अपनी एस I P खुद करती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि जब मैं चार्ट देखती हूँ, लेटेस्ट से मैं चार्ट्स पे गई, अगर आप वैसे भी नहीं देखना चाहते तो मैं आपको एक हिस्ट्री जैसे दिखाना चाहती हूँ। कोई भी चार्ट आप खोल लीजिए, ये गेल है, यहाँ पे देखिएगा कितने परसेंटेज है गिरा है, सिर्फ यहाँ पे देखते जाइएगा।
हम्म।
ओके, कितना गिरा,
साढ़े तेरह।
तो मैं इसको, मैं इसे लूँगी कब, लास्ट ट्रेडिंग डे तीन बजे के बाद।
हम्म। तो लगभग हमें मंथली कैंडल का आइडिया आ ही जाएगा तब तक फॉर्म हो
मंथली मत, कभी कभी आप बोलोगे कि नहीं मैं तो पाँच परसेंट, तो पता नहीं, हो सकता है मंथ के एंड में बीस परसेंट फॉल हो जाए, तीस परसेंट फॉल हो जाए, पंद्रह परसेंट फॉल हो जाए, तो मैं बीच में कहीं नहीं टच करूँगी, मैं लास्ट में टच करूँगी,
मंथ के एंड में, बिल्कुल।
राइट। और कोई भी भाव होने तो मैं छोड़ूंगी नहीं।
ठीक है।
अगर ये स्टॉक है तो मैं इस स्टॉक को कंटिन्यू फॉलो करूँगी।
हम्म।
अब इसमें मुझे पाँच हज़ार रुपये लगाने इस महीने के, या जब भी इसमें मौका पड़े तो इसमें पाँच हज़ार रुपये लगाने हैं या दस शेयर खरीदने हैं, जो भी है मैं फिक्स करूँगी, वो फिक्स ही रखूँगी। फिर फिर यहाँ पे कितना गिरा, सेवनटीन, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे फिर ठीक है, यहाँ पे चार परसेंट मतलब कुछ नहीं हुआ, यहाँ कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे
सेवनटीन, आठ परसेंट, चार परसेंट, तेरह परसेंट, छब्बीस।
अभी आप सोचोगे कि मैंने 120 लिया, मैं लिया और करते करते 40 तक पहुंच गया।
हम्म।
ये एसआईपी है, मेरी ऑटोमेटिक एवरेज कॉस्ट बीच में आ गई है। जब ये वापस यहाँ पे फिर नौ परसेंट है, यहाँ पे भी पाँच है, तो पाँच नहीं नौ, आप जो आपको आप एक परसेंटेज फिक्स कर लो।
हम्म।
यहाँ भी नहीं आया, फिर यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ आया, एकदम मतलब लो रेट में आपको आ रहा है। जब ग्रोथ आती है ना तो फिर ये मल्टीफोल्ड ग्रोथ आती है।
हम्म। ओके।
और जब आपका शेयर जो आपका एवरेज कॉस्ट है उससे डबल हो जाता है तो आप फिफ्टी परसेंट बुक कर लो और अपना कॉस्टिंग फ्री कर लो, फिर वापस उसी पैसे से एसआईपी फिर से चालू कर दो।
हम्म। हम्म।
मतलब आपने कैपिटल निकाल लिया जितना पैसा इसमें लगाया था, प्रॉफिट के शेयर्स पड़े अभी उसी पैसे से वापस जब जब ये फॉल आए, अभी यहाँ पे नहीं फॉल आया है, जब जब फॉल आएगा फिर उसी में डाल देंगे। तो ऐसे करके हम इसी से अपना ग्रो करते रहेंगे।
हम्म। बट मैम इसमें मेरे दो सबसे बड़े सवाल आते हैं, I guess हमारे व्यूअर्स के भी होंगे।
हम्म।
मैम एक होती है मोमेंटम स्ट्रेटजी, जिसमें भाव अगर जिसका तेज़ी से ऊपर जा रहा है हम उसी में करते हैं।
आप मेरे से एसआईपी की बात किए ना,
मैम वो लेकिन वो एक स्ट्रेटजी इन्वेस्टमेंट के लिए भी बहुत लोग फॉलो करते हैं।
एग्रीड। अभी हमने एसआईपी की बात की तो मैंने अपने स्टाइल की एसआईपी बताई है।
ओके।
मैंने आपको हमेशा लास्ट कोर्स में भी बताया है, पहले भी और दो तीन बार बताया है, लाइव क्लासेस में भी मैं आपको कितनी बार टोक चुकी हूँ इस बात के लिए कि जब आप एक चीज़ पे पूछ रहे हो तो फोकस उधर रखो, अपना फोकस डाइवर्ट मत करो। एसआईपी पूछ रहे हो, एसआईपी पे रहो। ये एसआईपी long-term वेल्थ के लिए है, not momentum play.
हम्म।
Momentum play के लिए हमारे पास RSI plus MACD indicator आपको दिखाया था, they are momentum players. These are SIP जहाँ मैं एकदम फॉल पे ले रही हूँ, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks जब भी उनमें फॉल आती है मैं उसमें इन्वेस्टमेंट करती हूँ।
ओके।
और इसमें बहुत हार्ड होना पड़ता है, मेरे हर स्ट्रैटेजी में सिंपल है लेकिन हार्ड होना पड़ता है कि लेना है मतलब करना है।
तो इसे हम हर बार मंथली टाइम फ्रेम में देख,
आप कोई भी स्टॉक ले लो, बोलिए आप अपने हिसाब से कोई भी, जो भी आपका फंडामेंटली अच्छा स्टॉक हो।
बट हाँ मैम उसकी क्या परिभाषा है कि ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है? ये तो बहुत ही
क्यों आपको मुझे निफ्टी फिफ्टी में से बताना पड़ेगा कौन सा फंडामेंटल है?
हम्म, और मैम इसमें एक और सवाल आ जाता है, जैसे अगर निफ्टी में से वो स्टॉक हट गया तो मैं उसमें से एग्जिट कर दूंगा।
बिल्कुल कर दो, अगर आपको है ऐसा तो कर दो एग्जिट, उसमें क्या दिक्कत है।
ठीक है, तो अगर निफ्टी फिफ्टी में आए तो ऑब्वियसली मतलब बिजनेस तो स्ट्रॉन्ग है, कंपनी मतलब देश की सबसे पचास टॉप कंपनियां हैं।
ऑफ कोर्स। और पचास साल से पचास साठ साल सत्तर साल की कंपनी है तो बट नेचुरल वो हर तरह के मौसम देख चुकी है और आज तक सरवाइव कर रही है।
हम्म। हम्म।
तो नेम एनी कंपनी,
बिल्कुल। तो इंस्टेड ऑफ मैम निफ्टी 500 मैं निफ्टी 50 की तरफ ज़्यादा फोकस।
कोई भी देख लो। चलिए हम Tata Motors देख लेते हैं। अभी आप Tata Motors कहीं से भी उठा के देख लो, जब जब फॉल आया है, अगर हमने लिया है, ये हमने एक प्रिंसिपल बनाया है कि भाई जब भी ये फाइव परसेंट से ज़्यादा फॉल आएगा हम इतने शेयर्स बाय करेंगे, चाहे टेन ही बाय करें।
हम्म।
हमारे पास ठीक है, माना पाँच सौ से लेके एक सौ सौ तक के शेयर्स इकट्ठे हुए, और बाद में जब इनकी ग्रोथ आती है, ये जो मल्टीफोल्ड ग्रोथ आई है उसका क्या, जो सी ए जी आर जो है ना, ये अप्रॉक्सीमेटली आपको twenty five thirty forty percent तक का सी ए जी आर देके जाता है।
हम्म। हम्म। मैम इसमें एक कंपनी है लुपिन, क्या हम वो देख सकते हैं?
बिल्कुल देख सकते हो।
और अगर आपकी भी कोई ऐसी कंपनी है जिसका एनालिसिस आपको चाहिए कि हम इधर हमारे वीडियो में करें, तो कमेंट सेक्शन में लिख के हमें बताइए, हम पार्ट टू में उसे कवर करने की कोशिश करेंगे। और अगर हमने आपका कमेंट लाइक किया है तो वो डेफिनेटली आने वाला है, तो उस अगले वीडियो का वेट करिएगा। तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सबसे पहले वो आप तक पहुंचे।
तो ये देखिए, आप कहीं से भी देख लो, कंटिन्यू फॉल है।
बिल्कुल।
आपने इसमें कभी कहाँ से भी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया होगा मुझे नहीं मालूम।
हम्म।
अगर इसमें करते जाओ, देखिए सब में क्या मल्टीफोल्ड ग्रोथ है। आप ये कहोगे कि ये जो बुल बुल रन है इसलिए है, ठीक है।
हम्म।
ये देखिए, ये बुल रन है, बुल रन आता है ना,
हम्म।
तो जब बुल रन आता है तो ये देखे जाता है आपको, मल्टीफोल्ड रिटर्न्स देखे जाता है।
तो ये एकदम बड़ी पिक्चर का गेम हो गया।
आ, ये बड़ी एस आई पी है ही बड़ी पिक्चर का गेम।
हम्म। तो
अच्छा, इसके लिए भी मैं आपको एक बात करती हूँ, आप मोमेंटम stocks की बात की है मुझसे अभी, उसमें से जो पैसा कमाओगे उसका सम पोर्शन यहाँ पे डाल दो, तो आपको घर से कैपिटल भी नहीं डालना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। ओके। ठीक है, वो ट्रेडिंग से कमाया पैसा मार्केट में एक
थोड़ा पैसा यहाँ डाल दो।
वो अपने आप में ही मल्टीप्लाई होता रहेगा।
जी बिल्कुल, मतलब उसमें अपने ब्रेड एंड बटर यानी डेली खर्चे का पैसा निकाल लो, एक्स्ट्रा पैसा यहाँ पे डाल दो और ग्रो होने दो।
हम्म। मैम जैसे ये स्ट्रैटेजी में हम मंथ का एंड देख रहे हैं, बट कोई स्ट्रॉन्ग स्टॉक है उसमें अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आ गया, जैसे पॉलीकैब था जिसमें बीच में एक नेगेटिव न्यूज़ आया था, बट वहाँ से वहाँ से वापस ने कंपनी ने रिवाइव कर दिया, तो क्या हम मंथ के बीच में भी उसे बाय कर सकते हैं?
नहीं, मेरा जो रूल है तो यही है ना आपका।
यस मैम.
तो मंथ के एंड में देखिए कितना फॉल है, ट्वेंटी वन percent.
मैम एक twenty one Percent, yes.
मैं यहीं पे बाय करूँगी।
हमारा वो रूल है कि मंथ के एंड में।
देखिए आप, आप अपने रूल के हिसाब से तो इधर बाय कर लोगे, उसके बाद और गिरा तो दुखी हो गए।
मैम अगर क्या पता वो शेयर प्राइस तब इधर हो खराब न्यूज़ की वजह से।
सपने देखना आसान है कि तुमको बॉटम में स्टॉक मिल जाएगा और एकदम टॉप में ही तुम्हारा यहाँ पे ही सेल हुआ होगा, एकदम बराबर ये तुम्हारा सेल पॉइंट है। ये सपने देख सकते हो।
हम्म।
ओके, आ जाओ वापस,
बिल्कुल। तो कमिंग
क्योंकि इस तरह के सपने सभी लोग देखते हैं।
हम्म। और मैम
मैं भी देखा करती थी, कोई नई बात नहीं है।
अरे सही बात।
लेकिन अगर ये चांस मैंने मारे डर के मिस कर दिया होता तो ये पूरी रैली गई होती मेरे हाथ से।
हम्म।
It is simple, it is not difficult. Only the thing is S I P जब हम म्यूचुअल फंड में करते हैं तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके बैंक से पैसा चला जाता है, तो आपको अपना दिमाग नहीं लगाना है। यहाँ पे थोड़ा हमको ऐसा डिस्टर्बेंस हो जाता है कि अरे नहीं मार्केट गिर रहा है, ये महीने नहीं करेंगे अगले महीने करेंगे।
हम्म।
तो रूल is rule,
वही मैम, क्योंकि ऐसे समय पे मतलब एसआईपी बोलना आसान हो जाता है, करना इम्प्लीमेंट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
पैसा कमाना है तो करना ही पड़ेगा।
हाँ मैम, कमाना तो।
अगर म्यूचुअल फंड को देते हो
हम्म।
तो अपने आप पैसा डिडक्ट हो जाता है ना।
हाँ, बिल्कुल।
आपको सोचना पड़ता है कि नहीं ये बार मार्केट नहीं है तो मैं नहीं देता हूँ।
नहीं। हम्म।
बस वही चीज़ है, पैसा कमाना है दे दो, ख़त्म।
और मैम मेरे को ऐसा लगता है कि बुल मार्केट में भी ऐसे stocks तो मिलेंगे ही जो पाँच परसेंट गिरे होंगे मंथली।
अभी इस महीने में बहुत सारे मिले आपको, दिखाया ना अभी मजगॉन, देखो G R S C, G R S C का फॉल देखो आप।
हम्म। हम्म।
अगर इसमें बीच में सोचूं अरे यहाँ पे देखो इसने इतना गिरा दिया, यहाँ लेते ना, मैं वेट करूँगी, हो सकता है तीस तारीख और भी गिर जाए।
तो क्या पता थोड़ा और
अभी है तीस तारीख, आज हम लोग जब ये शूट कर रहे हैं ट्वेंटी एट है, दो दिन है, और भी थोड़ा टूट जाए तो मुझे और सस्ता हाथ आ जाएगा।
हम्म। हम्म। और मैम इसका परसेंटेज जैसा आपने बोला सब अपने अपने हिसाब से रख सकते हैं, इसका एक
मैं minimum six percent, five percent, six percent minimum रखती हूँ।
मिनिमम इतना रखते ही होगा। और अगर ओवरऑल ही मार्केट का सेंटीमेंट डाउन है तो हम उसमें थोड़ा सा और एक लेवल ऊपर जा सकते हैं।
तो हम ऐसा करेंगे कि हमको कुछ जो हमारे लिस्ट में बीस stocks आए, लेकिन हम वो सारे बीस stocks तो नहीं उठा सकते, तो हम उनमें से वो उठाएंगे जो सबसे ज़्यादा गिरे हुए हो, सबसे ज़्यादा फॉल आई हो,
हम्म। हम्म। ओके। ठीक है, जैसे हम दस स्टॉक निकले तो उसमें हम टॉप थ्री या फाइव जैसे हम ओके।
जिनमें सबसे ज़्यादा फॉल आई हो, बट नेगेटिव न्यूज़ ना हो।
हम्म।
मार्केट गिरने से फॉल आई है बट नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, ये ध्यान रखिएगा।
ओके मैम, इसमें मेरे को एक नेगेटिव फैक्टर ऐसा मुझे लग रहा है कि
अगर आपको इंडिया में one of the top traders बनना है तो आपके technical analysis और प्राइस एक्शन के कॉन्सेप्ट्स एकदम क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए। इसके लिए आपको अपने बेसिक्स और प्रैक्टिस पे पकड़ मजबूत रखनी बहुत ज़रूरी है। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने और आपको एक बेटर ट्रेडर बनाने के लिए हमारे पास दो ऑफरिंग्स हैं। Technical analysis का नौ घंटे का रिकॉर्डेड कोर्स जो कि सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन में अवेलेबल है। इससे आप अपने सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर कर सकते हैं। अगर आपके टेक्निकल्स के बेसिक्स एकदम क्लियर हैं तो आप मार्केट में मेरे साथ लाइव मार्केट्स में डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं थ्रू my mentorship programme, जहां हम सारे सीखे हुए कॉन्सेप्ट्स लाइव मार्केट्स में अप्लाई करेंगे और हमारे ट्रेड सेटअप्स के थ्रू प्रॉफिटेबल ट्रेड्स आइडेंटिफाई करेंगे। हमारे मैक्सिमम ट्रेडर्स जो इस प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं वो ऑलरेडी प्रॉफिट्स में हैं और आप भी उनमें से एक बन सकते हैं। तो आज ही ज्वाइन करें।
इसे बेचने का सही समय क्या होगा? जैसा अगर अपने
मैंने अभी आपको बताया था कि जहाँ पे मेरा जो लास्ट एवरेज रेट आ गया उसका जब मेरा पोर्टफोलियो डबल हो जाता है तो मैं फिफ्टी परसेंट बेच दूँ तो मेरा कैपिटल निकल जाएगा, फिर उसी से वापस और ऐड करूँगी ना जब जब गिरेगा तो।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम मुझे इसमें है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
क्या?
क्या होता है, कि एसआईपी करते करते जब मेरे पास एक क्वांटिटी इकट्ठी हो जाती है तो मेरा मन करता है कि मैं इसमें से और पैसे निकाल लूँ, तो मैं इसमें ट्रेडिंग स्टार्ट कर देती हूँ।
हम्म।
और जब मैंने ट्रेडिंग स्टार्ट की तो इतने सालों से जो शेयर्स इकट्ठे किए ना सारे चले जाते हैं।
ओके।
तो एसआईपी में लॉन्ग रन में पैसा आता है, लेकिन नेगेटिव न्यूज़ पे आपको ध्यान रखनी है। आपके stocks हैं, इसके अंदर न्यूज़ अलर्ट डाल के रखिए अपने stocks के ऊपर। आजकल न्यूज़ अलर्ट सब जगह बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ से आपको न्यूज़ अलर्ट आप डाल दो अपने stocks के हिसाब से, इवन ट्रेडिंग व्यू में भी आप अलर्ट डाल दो, तो कोई भी न्यूज़ आती है तो आपको इमीडिएटली नेगेटिव पॉजिटिव मिल जाती है। और अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आई तो फटाफट निकल जाओ उसमें से।
मैम इससे मुझे एक शेयर याद आता है, जी एंटरटेनमेंट।
मैं उससे भी पहले आपको एक और बताती हूँ, येस बैंक और D H F L two thousand eighteen में उनके अंदर नेगेटिव न्यूज़ आई थी, राइट?
हम्म। हम्म।
और वो नेगेटिव न्यूज़ आई, लेकिन उसके बाद भी उसने निकलने का, एग्जिट का मौका दिया था।
ओके मैम, क्या आप अगर चार्ट्स में वो बता सकते हैं?
डी एच एफ एल तो अभी नहीं है, अगर मैं आपको ये दिखाऊं तो ये रहा 2018 और ये सितंबर, अगस्त और ये सितंबर, राइट?
हम्म।
तो अभी इसी सितंबर को हम डेली में जाते हैं, तो आप मोमेंटम stocks की बात करते हो ना मुझसे, यहाँ पे आरएसआई क्या था?
हम्म। मैम यहाँ आर एस आई चला गया थर्टी।
फोर।
हम्म।
मैंने आपको बोला ना आरएसआई फिफ्टी के नीचे वीक होता है।
हम्म।
यहाँ तक आप मुझे बता दो आरएसआई वीक मतलब था क्या? फॉर सेवेंटी के ऊपर। अब सेवेंटी के ऊपर जाने के बाद वो अगर फिफ्टी के नीचे आता है, फोर्टी के नीचे भी आ जाता है, तो it is in a weaker zone,
हम्म। ठीक है। बट मैम ये हम डेली वाले टाइम फ्रेम पे आ गए।
ठीक है ना? और दूसरी बात, ये ओपन हुआ, नेगेटिव न्यूज़ आ गई थी, आपको ओपन होते ही आंख बंद करके स्टॉक बेच दो।
ओके।
चलो आपने नहीं बेचा तो भी आपका 150, 160 में टू थर्टी तक तो चला ही गया होगा।
हम्म। हम्म।
सोचो मत, क्योंकि आपने कैपिटल तो फ्री कर ही लिया होगा ना,
हम्म।
जो आया वो आपका,
हम्म।
शेयर सारे फ्री के पड़े, जो मिले लेके निकल जाओ। उसके बाद तो आपको पता ही है ये क्या हुआ होगा।
हम्म। तो तब हमें
market आपको एग्जिट का मौका देता है, उस एग्जिट के मौके पे हम सोचने लग जाए तो गेट वापस बंद हो जाता है।
हम्म।
और मुझे ऐसा लगता है कि मैम पचास में से ऐसे दो चार स्टॉक ऐसे निकलेंगे जो
पचास में से छः सात भी निकल सकते हैं, लेकिन मैं बोलती हूँ अगर पंद्रह बीस भी जैकपॉट निकल गए तो मारुति बन गए, एमआरएफ बन गए, बजाज finance बन गए, बजाज फिनसर्व बन गए तो डिक्सन बन गए तो
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको नहीं मालूम कौन क्या बनेगा। लेकिन अगर आपने नेगेटिव न्यूज़ पे नहीं निकाली तो डीएचएफएल डीलिस्टेड हो गए।
हाँ।
तो आपको नेगेटिव न्यूज़ पे बहुत फास्ट एक्ट करना है। उस टाइम आपको सोचने पे टाइम लगा दिया तो ज़ीरो भी हो सकते हैं।
ओके।
और कैपिटल जैसे ही आपके शेयर प्राइस डबल हो, अपना कैपिटल पहले निकालें। अंडरस्टूड?
बिल्कुल।
आपको एक बात बताऊं, मैंने जब 1986 में रिंग में जाती थी, वो टाइम पे ट्रेडिंग करके कोई कॉन्सेप्ट होता ही नहीं था। वो टाइम पे बाइंग सेलिंग इन्वेस्टमेंट, लोग शेयर्स बाय करते थे, दो साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल रखते थे और कुछ तो बेचते बेचते ही नहीं थे, आज तक उनके पास होल्ड है। ऐसे मतलब वो वाला टाइम से जो मैं देखते आई हूँ, तो मेरे रूट्स आज भी इन्वेस्टमेंट पे फोकस है। ऑप्शंस टेक्निकल्स को भी मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि मैं टाइम के साथ चल रही हूँ। पैसा वहाँ से भी आ रहा है लेकिन जाता इन्वेस्टमेंट में भी तो है ना। इन्वेस्टमेंट जो रिटर्न दे सकता है ना, वो ऑप्शंस और ट्रेडिंग कभी दे नहीं सकते। और इसी में मैंने एक और स्टाइल जो मार्केट में ही सीखा था, आज आपको सिखा रही हूँ, वो है एसआईपी कैसे करते हैं। इसके ऊपर मैं आपसे अभी डिस्कस करती हूँ। और ये देखो, मैं आपको बताती हूँ हम लोग एसआईपी कैसे करते थे और मैंने कैसे सीखा।
मैम उस बीच एक और स्टॉक याद आता है I guess वो न्यूज़ में हमेशा ही फेमस रहता है, वो है Adani stocks. तो उसमें क्योंकि नेगेटिव न्यूज़ भी आई थी बट उधर से भी उसने काफ़ी तेज़ी से रिकवर कर लिया था। तो
तो मैंने अभी जो आपको एसआईपी बताया, आपका यहाँ से सपोज यहाँ से कहीं से भी एसआईपी चल रहा था,
हम्म। बट हाँ जैसे मैम इधर में हमारे आता ही नहीं।
कहीं से एक मिनट, कहीं से भी चल रहा होगा ना, क्योंकि न्यूज़ में था तो चल ही रहा होगा ना कहीं ना कहीं से तुम्हारी एसआईपी ट्वेंटी ट्वेंटी वन कहीं ना कहीं से तो एसआईपी चल ही रही होगी, तभी तुम्हारे हाथ में स्टॉक होगा ना।
नहीं मैम क्योंकि इधर गिरा ही नहीं है। मैम बट स्टॉक तो गिरा ही नहीं तो फिर मेरे उसमें आता ही नहीं है सही भी नहीं। वैसे चलो ठीक है इधर आ गया छोटा मोटा पाँच सात परसेंट। अगर उस महीने हमें ये टॉप में होता तो हम कर लेते थोड़ा बाय।
ये देखो
सैंतीस परसेंट। अच्छा इतनी बड़ी कैंडल है कि वो कैंडल मुझे छोटी लग रही है बहुत।
हम्म।
हम्म।
तो सपोज़ आपके पास यहाँ पे कहीं बाइंग होती, ये देखो यहाँ पे आपने थर्टी सेवन परसेंट के हिसाब से अगर यहाँ से कहीं से बाइंग होती तो पूरा ये आपने ये शेयर फ्री करके रखा है।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। हाँ।
अब ये गिरा, कितना गिरा?
ये गिरा है तेईस परसेंट मैम कुछ।
चलो आपने मान लिया फिर से ले लिया अपने हिसाब से, कितना गिरा वापस?
हम्म। उसके बाद मैम फिफ्टी फोर परसेंट।
तो आपके हाथ में बारह सौ का भी शेयर आया होगा।
हाँ मैम।
उसके बाद वापस क्या इसमें ये बारह सौ का चौबीस सौ किया?
मैम बट क्या पता मतलब यहाँ पे तो ख़राब न्यूज़ आ गई थी तो मैंने कंप्लीटली एग्जिट।
तो ये ख़राब न्यूज़ यहाँ पे आई ना, तो चल आप पहले हमने कैपिटल अपना फ्री किया, बाद में आपके पास ख़राब न्यूज़ आ गई, आप पूरा का पूरा निकल गए, राइट, फ्री हो गए, पूरा पैसा घर में कर लिया।
हाँ। हम्म। हाँ। यस।
फिर आपके पास वापस न्यूज़ आती है कि ये तो सब ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही है और ये ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट क्रैश हो गया, ये हज़ार रुपये के भी नीचे उतर आया था, नहीं, और, और, और ये ऑलमोस्ट हज़ार रुपये के आसपास आ गया, तो आपको लगा अब इसकी वैल्यूएशन चीप हो गई, तो फिर से आपने अपना जो कैपिटल प्रॉफिट सब बुक किया था, तो कैपिटल साइड में रख के प्रॉफिट से थोड़ा सा लेके रख लिया हो, तो वो भी तो आपका डबल ट्रिपल हुआ है।
हम्म। हाँ तो हम्म। ओके। हम्म। हम्म। तो नेगेटिव न्यूज़ तो मंथ के बीच में कहीं आई होगी।
नेगेटिव न्यूज़ जो आती है उसके अकॉर्डिंग बिहेव करो, लेकिन जब वो नेगेटिव न्यूज़ ख़त्म हो जाती है तो उसमें से अपनी फेवर की न्यूज़ भी तो निकालो।
हम्म।
जैसे अभी मैंने आपको येस बैंक दिखाया और आपको बोला डीएचएफ है, तो इसकी नेगेटिव न्यूज़ इतनी ऐसी थी कि वापस उठने को तैयार ही नहीं हुए थे।
हम्म।
लेकिन यहाँ पे आपके पास न्यूज़ आई थी ना अदानी ग्रुप में कि नहीं नहीं ये जो है रिपोर्ट ऐसा नहीं है, वो लोग आ गए थे सामने ले, तो आपके पास कुछ प्रूफ आ गया।
हम्म। कि वापस उसमें काम कर सकते हैं।
बिल्कुल, जैसे आर पावर है, आर कॉम, इनमें तो नेगेटिव ही न्यूज़ आई, पॉजिटिव घूमी नहीं कभी भी।
हम्म।
तो नेगेटिव न्यूज़ को काटने के लिए कभी ना कभी कोई पॉजिटिव न्यूज़ आती है। अच्छा, उससे बड़ी बात, ये आर एस आई सेवेंटी के ऊपर से जाके थर्टी के नीचे कभी गया?
नहीं।
नहीं गया ना।
हम्म।
येस बैंक
वो अपने आप में एक स्ट्रेंथ बताता है।
और येस बैंक, ये देखिए
ये तो थर्टी ट्वेंटी एट हाँ थर्टी थर्टी।
थर्टी, हाँ हाँ आया ना, और अपने आप में बाईस रुपये ला के दिखा दिया। मतलब कोई एक और बात है, कितना अगर मैं ये कहूँ कि ये कितना गिरा होगा,
हम्म।
कितना गिरा होगा, सिक्सटी परसेंट, टू थाउजेंड रुपीज़ गिरा है, राइट, फोर थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट मतलब थ्री थाउजेंड गिरा है, सिक्सटी परसेंट कुछ गिरा होगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
Yes ma'am.
Sixty sixty five percent गिरा है।
यस.
येस बैंक कितना गिर गया? एट्टी एटी फाइव परसेंट तो जो एट्टी एटी फाइव परसेंट गिर जाएगा, मैं उसमें कहाँ से ट्रस्ट लाऊं?
हम्म।
और यहाँ पे इनकी क्या सारी कंपनीज में इतनी फॉल आई थी?
हम्म। मतलब लगभग जैसे अडानी पोर्ट्स, पोर्ट्स तो मैम इसके पीछे स्ट्रॉन्ग बिजनेस है।
Let us see let us see कोई भी क्या ग्रुप, अगर ग्रुप खराब है तो पूरा ही ग्रुप खराब होना चाहिए ना।
ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे।
इसमें आप ये देखो पूरा कवर कर गया,
हम्म।
वही मंथ है, और इसमें कितनी फॉल आई है,
मैम इसमें अडानी ग्रीन देख सकते हैं हम।
कहीं भी आ, ये भी गिरा है,
हाँ मैम, इसमें सिक्सटी परसेंट जैसे फॉल है।
बट आर एस I इनको बिलो थर्टी।
हम्म, थर्टी के नीचे नहीं गया यार सही।
लेकिन उस टाइम पे हमने इसमें काम नहीं किया होगा, लेटेस्ट से हमने सिर्फ एंटरप्राइजेस में काम किया होगा।
हम्म।
बट ग्रुप खुद खड़ा होके कह रहा है, तो हम उसको अवॉइड कर सकते हैं, पोजीशन स्क्वायर ऑफ करके, वापस हिम्मत नहीं होती है तो नहीं भी लेते हैं, दोनों बात है। ये बोलना बहुत आसान होता है, अरे इसमें ऐसा हुआ फिर हम यहाँ पे ले लेते और, और ऐसे कर लेते, बोलना बहुत आसान है।
हम्म। हाँ।
वो टाइम पे अगर मैं किसी से कहूँ भी कि ले लो तो कोई सुनेगा नहीं, लेकिन पैसा निकालने का मौका दिया ना मार्केट ने, दैट वाज मोर इम्पोर्टेंट.
हाँ। जैसे मैं जब ये न्यूज़, अ, अ, देखी थी तो मैंने अडानी पोर्ट स्पेसिफिकली बाय किया था, क्योंकि मैंने देखा हुआ है कि मेजॉरिटी पोर्ट्स इंडिया के ओन करता है अडानी, तो मतलब वो मेरे को पता है कि वो फंडामेंटली कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग है, तो वैसे हम एक एनालाइज कर सकते हैं।
बस तो फिर बिल्कुल कर सकते हो, वही पैसा आपका है, नज़र आप नहीं रखोगे तो कौन रखेगा?
हम्म।
अगर किसी दूसरे ने आपके पैसे पे नज़र रखी तो आपको कैसा लगेगा?
सही बात है, देना उसको पड़ेगा फिर।
तो इसीलिए हम दूसरों के पैसों पे नज़र भी नहीं रखते ना, तो इसीलिए कोई दूसरा हमारे पैसों पे नज़र रखे ये हमें भी पसंद नहीं। तो आपका पैसा है, स्टडी आप करो।
बिल्कुल। तो ये था हमारा कुछ मार्केट कैसा लगता है, क्या लगता है, उसका वीडियो जिसमें हमने एसआईपी के रिलेटेड चीज़ें कवर करी। अगर आपको ऐसे वीडियोस और चाहिए जिसमें हम इंट्राडे, पोजिशनल या स्विंग या एफ एन ओ में मार्केट कैसा लगता है, ऐसा टाइप का कुछ डिस्कस करें, जिसमें हम देखेंगे कि मार्केट को एनालाइज करने का एक अलग नज़रिया कैसा हो सकता है। तो अगर आपका कोई ऐसा स्टॉक है जिसका एनालिसिस आपको करवाना है तो कमेंट करना ना भूलिएगा एंड इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो बेसिकली कुछ ऐसा होगा कि आपका स्टॉक हमारा एनालिसिस, और इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करते रहेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो ताकि जब अगला वीडियो आए इस सीरीज़ का तो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
नमस्ते।